आज का टॉपिक है Tragedy. अगर मैं Tragedy पढ़ा रहा हूँ तो लिटरेचर के स्टूडेंट्स के लिए सबसे ज़्यादा मायने ये रखता है कि Tragedy के बारे में Aristotle ने क्या कहा है। ये सबसे ज़्यादा मायने रखता है। Aristotle के अकॉर्डिंग Tragedy पोएट्री की पाँच फॉर्म्स में से एक है और Aristotle ने अपने वर्क पोएटिक्स में सबसे ज़्यादा अटेंशन Tragedy को ही दी है। उनके अकॉर्डिंग Tragedy एक इमिटेशन है, एक नकल है, एक एडमायरेबल कंप्लीट एक्शन की नकल है, ना कि कैरेक्टर की नकल है। ट्रेजेडीज ऐसी लैंग्वेज में लिखी जाती है जिसमें रिदम और मेलोडी हो, ताकि लैंग्वेज आपको आनंद दे सके। Aristotle के अकॉर्डिंग वो बोलते हैं कि इसे नरेट करने में उतना मज़ा नहीं आता, इसे सुनने सुनाने में उतना मज़ा नहीं आता जितना कि इसे एक्ट करने में आता है। और ये सुपीरियर आर्ट फॉर्म है क्योंकि ये ऑडियंस को प्योरीफाई करती है, यानी कि उनके अंदर डर और दया के इमोशंस को जगा कर उन्हें प्योरीफाई करती है, उन्हें एक अच्छा इंसान बनाती है। और इन दो इमोशंस को जगाने की प्रोसेस को हम कैथार्सिस बोलते हैं। नोट कर लेना। Aristotle के अकॉर्डिंग ट्रेजिक पोएम्स में मेनली छह कंपोनेंट पार्ट्स होते हैं। First lyric poetry, second spectacle, तीसरा प्लॉट, कैरेक्टर, डिक्शन और रीजनिंग। ये छह पार्ट्स होते हैं जो कि Tragedy की क्वालिटी को बढ़ा देते हैं। एक Tragedy अच्छे से लिखी जानी चाहिए, यानी कि बिगिनिंग, मिडिल और एंड, ऐसे सिस्टमेटिक तरीके से इसे लिखना चाहिए, ऐसा Aristotle का कहना है। और वो बोलते हैं कि ट्रेजेडीज मेनली चार टाइप की हो सकती हैं। पहली कॉम्प्लेक्स, दूसरी सिंपल, सफरिंग और कैरेक्टर के अराउंड लिखे जाने वाली, यानी कि कैरेक्टर पर बेस्ड हो। Aristotle ने Tragedy को एपिक पोएट्री और कॉमेडी से सुपीरियर बताया है क्योंकि इसमें कैथार्सिस होता है। कैथार्सिस बहुत ही इंपॉर्टेंट है दोस्तों, इसको नोट करके चलना। ये ऑडियंस को प्योरीफाई करती है और एपिक पोएट्री से ज़्यादा आर्टिस्टिक भी होती है, यानी कि इसमें कॉमेडी की तरह वल्गरिटी नहीं होती। Aristotle ने पोएटिक्स में सबसे ज़्यादा एग्जाम्पल्स दिए हैं। सोफोक्लिस की एक वर्ल्ड फेमस Tragedy है इडिपस रेक्स। इडिपस रेक्स का आपने नाम सुना होगा। ये Tragedy Aristotle के अनुसार ट्रेजेडीज की सुपीरियरिटी को दिखाती है। इस स्टोरी में कुछ ऐसा होता है कि इस कहानी का मेन कैरेक्टर यानी कि इडिपस अनजाने में अपने फादर का मर्डर कर देता है और अपनी माँ से ही शादी कर लेता है। और इसके बाद जब उसे अपनी सच्चाई पता चलती है तो वो अपनी दोनों आंखें निकाल लेता है। उसके लिए बचपन में ही ये सब भविष्यवाणी हुई थी। Aristotle ने इस Tragedy के लिए कहा है कि ये एक कॉम्प्लेक्स प्लॉट है और इसने ऑडियंस के मन में बहुत अच्छे से कैथार्सिस को जगाया, ठीक है। और Aristotle बोलते हैं कि ये एक परफेक्ट Tragedy है। आप पढ़ना है इस स्टोरी को, मैंने बना रखी है अपने चैनल पर, एक वीडियो बना रखी है, इसकी समरी बता रखी है। वो बोलते हैं कि ये जो Tragedy होती है ये कॉमेडी और एपिक पोएट्री के अलावा हिस्ट्री से भी सुपीरियर होती है।
क्योंकि हिस्ट्री में सिर्फ रिकॉर्ड्स होते हैं कि क्या हुआ था, कैसे हुआ था, लेकिन उसमें इमोशंस नहीं होते, इसमें इमोशंस होते हैं। Aristotle के अकॉर्डिंग Tragedy में मोस्ट इंपॉर्टेंट होता है प्लॉट। प्लॉट पर ध्यान देना। अब मैं आपको Tragedy में यूज होने वाले कुछ टर्म्स के बारे में बताता हूं जो कि नोट करना बहुत ज़रूरी है। तो पहली टर्म है मैग्लोसाइकिया, यानी कि ग्रेटनेस ऑफ सोल। दूसरी टर्म है पेरीपेटिया, यानी कि जब कैरेक्टर हाई से लो स्टेटस पर गिर जाता है, ये वो टर्म है। तीसरी टर्म है हमर्शिया, यानी कैरेक्टर में एक कमी जो उसे बर्बाद करके रख देती है, पूरी Tragedy में उसके साथ चलती है वो कमी, एरर ऑफ जजमेंट कहते हैं इसको। चौथी टर्म है ह्यूब्रिस, यानी कि एक्सेसिव प्राइड। पांचवी है एनाग्नोरिसिस, जब पता चलता है कि कुछ गलत चल रहा हो, दूसरी भाषा में रिफ्लेक्शन। एक और टर्म है कैथार्सिस, जिसके बारे में मैंने आपको बताया, पिटी और फियर जगाकर इमोशंस को प्योरीफाई करना। और लास्ट टर्म है पैथोस, यानी कि दया की भावना जगाना। उम्मीद करता हूँ आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी। आज की वीडियो में बस इतना ही।